नमस्कार दोस्तों तो हम आज वीडियो बना रहे हैं कि आपके अगर phone में network a raha hai Lekin आपके सिम में ना तो message a raha hai, ना message जा रहा है, ना phone a raha hai और ना ही phone लग पा रहा है। ये समस्या आपको जो है जियो की अगर दो सिमें पड़ी हैं तो उसमें प्रॉब्लम होती तब phone में प्रॉब्लम आ जाती है। phone में प्रॉब्लम नहीं होती है। बेसिकली देखा जाए वो phone का और सिम का कनेक्शन गड़बड़ हो जाता है। तो आपको करना क्या है, जो आपका देखा गया है कि जो स्लॉट टू होता है जिसमें सिम टू पड़ी होती है तो जिस आप ये समझ लो कि जिस भी स्लॉट में आ, सिम काम ना कर रही हो आपकी, उस स्लॉट से उस सिम निकाल के जियो की और उसमें आप एयरटेल या वोडाफोन की सिम डालोगे और उसको उससे फिर आप जो है, और सिम टू में ज़्यादातर प्रॉब्लम होती है, जो स्लॉट टू होता है उसमें प्रॉब्लम होती है, तो उसमें आप जो है वोडाफोन या एयरटेल की सिम वगैरह डाल के और फिर phone या कॉल करके देखिए। इसके बाद में उसको निकाल लीजिए जब वो काम करना शुरू कर देगी, और फिर से अपना जियो लगा लो तो दोनों सिम जियो की फिर से आपको काम करना शुरू कर देंगी। अगर आपका जो phone है सिम वन और सिम टू यानी कि स्लॉट वन स्लॉट टू में अगर फोर जी दोनों सपोर्ट करता है, इसके बाद में अगर ये प्रॉब्लम आती है तो होता है। नहीं कभी कभार ऐसा भी हो जाता है कि आपका पता चलता है कि एक फोर जी है और एक थ्री जी होता है, जो स्लॉट वन में फोर जी काम करता है, या मान के चलो अगर सिम स्लॉट वन में फोर जी करवाना चाहते हो, फोर जी चालू करना चाहते हो, तो सिम टू जो है स्लॉट का जो सिम टू है वो थ्री जी हो जाएगा। अगर अगर आप जो है मतलब कहने का एक में फोर जी हो जाएगा, एक में थ्री जी सिम चलेगी, इस तरीके से उसको सेट कर सकते हो, यानी कि एक में ही एल टी सेटिंग में सेट हो पाएगा। लेकिन अगर आपका दोनों फोर जी सपोर्टेड है, दोनों एल टी सपोर्टिंग है, फिर भी आपका जो है पहले आपको बात हो रही थी दोनों जियो phone jio सिम से, और इसके बाद में अब एक जियो सिम काम नहीं करी तो आप उसको निकालिए और उसमें जियो जियो के अलावा कोई दूसरी सिम डाल करके और उसमें लगा करके कॉल वगैरह अपना यूज़ करके देख लीजिए एक बार। उसके बाद फिर से जियो लगाइए, जब जियो को दूध लगाओगे दोबारा उसमें तो ऑटोमेटिक वो काम करना शुरू कर देगी। मेरा मतलब कहने का सीधा और स्पष्ट है कि उस सिम को निकालो आप जो काम नहीं कर रही है, अगर जियो की होगी वो आपकी तो उसको निकाल कर उसकी जगह पर वोडाफोन या एयरटेल को लगाओ, कॉल वगैरह एसएमएस कुछ करके देखो, इसके बाद में आपका काम करना शुरू कर देगा। फिर से जियो या जो भी आपके पास है जो सिम लगाना चाहते हो जियो की, उसको फिर से लगाओ और काम करना शुरू कर देगी। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, क्योंकि हम ऐसे ही धमाकेदार वीडियो आपके लिए लाते रहेंगे। Thank you.